हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एमपी पुलिस एग्जाम 2021 और MPPSC एग्जाम 2021 की तैयारी के लिए मध्य प्रदेश कृषि संबंधी प्रमुख संस्थान एवं अनुसंधान केंद्र, जो कि एमपी सरकार की किसी भी एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ग्वालियर में। मध्य प्रदेश आलू अनुसंधान केंद्र ग्वालियर में स्थित है तथा केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में स्थित है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको मध्य प्रदेश के अनुसंधान केंद्रों के साथ साथ भारत के जो राष्ट्रीय या केंद्रीय अनुसंधान केंद्र है उनके बारे में भी बताऊंगा। तो आप लोग अपना आंसर पहले लगाएं और वीडियो के आखिरी में आपका स्कोर क्या रहा यह भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दो, मध्य प्रदेश कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, खरगोन में। मध्य प्रदेश कपास अनुसंधान केंद्र खरगोन में स्थित है। कपास उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है। कपास उत्पादन के लिए काली मृदा सर्वाधिक उपयुक्त होती है। 2020 में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है तथा केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र नागपुर में है। मध्य प्रदेश का यदि आपसे पूछा जाता है तो वह है खरगोन में और केंद्रीय पूछा जाता है तो वह स्थित है नागपुर में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, मध्य प्रदेश मूंगफली अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश मूंगफली अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, खरगोन में। मध्य प्रदेश मूंगफली अनुसंधान केंद्र खरगोन में स्थित है और मूंगफली खरीफ की फसल है, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चार, मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, बड़वानी में। मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र बड़वानी में स्थित है। धान मूल रूप से खरीफ की फसल है। चावल उत्पादन में मध्य प्रदेश का बालाघाट जिला प्रथम स्थान पर है। इसे स्थानीय रूप से रोपा अथवा बरानी कृषि भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे अंगूर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, रतलाम में। मध्य प्रदेश अंगूर अनुसंधान केंद्र रतलाम में स्थित है तथा राष्ट्रीय अंगूर अनुसंधान केंद्र पुणे में स्थित है। इसे भी आपको याद रखना है। यदि आपसे मध्य प्रदेश अंगूर अनुसंधान केंद्र की बात की जाती है तो यह है रतलाम में और राष्ट्रीय है पुणे में।
भारत में अंगूर का सर्वाधिक उत्पादन महाराष्ट्र राज्य में होता है, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक छह, मध्य प्रदेश सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन उज्जैन में। मध्य प्रदेश सोयाबीन अनुसंधान केंद्र उज्जैन में स्थित है तथा राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में स्थित है। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, इसलिए इसे सोया प्रदेश भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सात, राष्ट्रीय सोयाबीन निदेशालय संस्थान कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे राष्ट्रीय सोयाबीन निदेशालय संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर मैं अभी आपको बता चुका हूँ। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार इंदौर में। मध्य प्रदेश में सोयाबीन अनुसंधान केंद्र उज्जैन में है और राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र उज्जैन में है। मध्य प्रदेश में सोयाबीन की कृषि सर्वप्रथम उन्नीस सौ बासठ में देवास जिले में प्रारंभ की गई थी। सोयाबीन खरीफ की फसल है, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, मध्य प्रदेश सोयाबीन वायदा बाजार कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश सोयाबीन वायदा बाजार कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार इंदौर में। मध्य प्रदेश सोयाबीन वायदा बाजार इंदौर में स्थित है। इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी भी कहा जाता है तथा मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, एग्रो प्लास्टिक पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे एग्रो प्लास्टिक पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार अशोकनगर में। मध्य प्रदेश में एग्रो प्लास्टिक पार्क अशोकनगर में स्थित है। देश का चौथा और प्रदेश का पहला प्लास्टिक पार्क रायसेन जिले के ग्राम टामोट में बना था। अशोकनगर को 2003 में गुना से अलग करके जिला बनाया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक दस, मध्य प्रदेश मसाला पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश मसाला पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार गुना में। मध्य प्रदेश मसाला पार्क गुना में स्थित है। मध्य प्रदेश का मसाला उत्पादन में देश में चौथा स्थान है। मध्य प्रदेश में मुख्य रूप से मिर्च, अदरक, लहसुन, धनिया का उत्पादन किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मध्य प्रदेश का प्रथम तितली पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश का प्रथम तितली पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो रायसेन में। मध्य प्रदेश का प्रथम तितली पार्क मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है और भारत का प्रथम तितली पार्क बन्नेरघट्टा कर्नाटक में स्थापित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश का दूसरा तितली पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश का दूसरा तितली पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार इंदौर में। मध्य प्रदेश का दूसरा तितली पार्क इंदौर में स्थापित किया गया है और प्रथम है रायसेन जिले में। और यदि ये भारत का प्रथम पूछा जाता है तो वह है बन्नेरघट्टा कर्नाटक में।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, मध्य प्रदेश का पहला बांस पार्क कहाँ स्थापित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश का पहला बांस पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, इंदौर में। मध्य प्रदेश का पहला बांस पार्क इंदौर में स्थापित है। बांस को दुनिया की सबसे बड़ी घास कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, मध्य प्रदेश में रंगीन मछली केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में रंगीन मछली केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, खंडवा में। मध्य प्रदेश में रंगीन मछली केंद्र खंडवा में स्थित है। खंडवा जिले में प्रसिद्ध पर्यटन स्थल हनुवंतिया टापू पुनासा में नर्मदा नदी पर बने इंदिरा सागर बांध के बैक वाटर पर विकसित किया जा रहा है तथा खंडवा जिले में ही मानधाता द्वीप पर प्रसिद्ध ओमकारेश्वर मंदिर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर ओमकारेश्वर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग स्थित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, मध्य प्रदेश में रेशम मंडी कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में रेशम मंडी कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, होशंगाबाद में। मध्य प्रदेश में रेशम मंडी होशंगाबाद में स्थित है। रेशम का उत्पादन सेरिकल्चर कहलाता है। रेशम के कीटों का पालन सेतुत के पत्तियों पर किया जाता है। रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कर्नाटक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को एमपी पुलिस एग्जाम 2016, 2017, MP sub inspector exam 2016, 2017, MP patwari exam 2017, SSC GD constable exam 2019 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के वीडियोस देखना है या इन सभी एग्जाम्स के लिए मॉडल सेट पेपर देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश जैव विविधता बोर्ड कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश जैव विविधता बोर्ड कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर चार, भोपाल में। मध्य प्रदेश जैव विविधता बोर्ड भोपाल में स्थित है। इसका गठन 11 अप्रैल 2005 को किया गया था, तो यह भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, प्रदेश में इकोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे प्रदेश में इकोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, भोपाल में। प्रदेश में इकोलॉजिकल पार्क मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, अंतर्राष्ट्रीय हर्बल मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? पूछा गया आपसे अंतर्राष्ट्रीय हर्बल मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, प्रदेश की राजधानी भोपाल में। अंतर्राष्ट्रीय हर्बल मेला का आयोजन प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया जाता है। भोपाल मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी है। मध्य प्रदेश के सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान, जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। मध्य प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और यह संयुक्त रूप से उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर हैं। मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस हैं मोहम्मद रफ़ी।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, प्रदेश में आम अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में आम अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, रीवा में। मध्य प्रदेश में आम अनुसंधान केंद्र रीवा में स्थित है। आम भारत का राष्ट्रीय फल है। आम का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बीस, राज्य का प्रथम मसाला पार्क कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे राज्य का प्रथम मसाला पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, छिंदवाड़ा में। मध्य प्रदेश राज्य का प्रथम मसाला पार्क छिंदवाड़ा में स्थित है। छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। भारत में मसाला उत्पादन में अग्रणी राज्य आंध्र प्रदेश है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, मध्य प्रदेश में गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, बोहानी नरसिंहपुर में। मध्य प्रदेश में गन्ना अनुसंधान केंद्र बोहानी नरसिंहपुर में स्थित है तथा केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर में स्थित है। तो इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, अंतर्राष्ट्रीय गेहूं और मक्का शोध केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? पूछा गया आपसे अंतर्राष्ट्रीय गेहूं और मक्का शोध केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, खमरिया जबलपुर में। अंतर्राष्ट्रीय गेहूं और मक्का शोध केंद्र खमरिया जबलपुर में स्थापित किया गया है। मक्का को अनाज की रानी के रूप में भी जाना जाता है। मक्का उत्पादन में मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है। यह खरीफ एवं रबी दोनों कृषि मौसम की फसल है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, प्रदेश में गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे प्रदेश में गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, पवारखेड़ा होशंगाबाद में। मध्य प्रदेश में गेहूं अनुसंधान केंद्र पवारखेड़ा होशंगाबाद में स्थापित किया गया है। भारत में सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन उत्तर प्रदेश राज्य में होता है तथा मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। मध्य प्रदेश में मालवा के पठार को गेहूं की टोकरी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौबीस, मध्य प्रदेश में ज्वार अनुसंधान केंद्र किस जिले में स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में ज्वार अनुसंधान केंद्र किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, खरगोन जिले में। मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में ज्वार अनुसंधान केंद्र स्थापित है। ज्वार मोटे अनाज के अंतर्गत आता है। यह खरीफ की फसल का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा किस जिले में एशिया के सबसे बड़े दलहन फसल शोध एवं तकनीक प्रसार केंद्र की स्थापना की गई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किस जिले में एशिया के सबसे बड़े दलहन फसल शोध एवं तकनीक प्रसार केंद्र की स्थापना की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, सीहोर जिले में। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में एशिया के सबसे बड़े दलहन फसल शोध एवं तकनीक प्रसार केंद्र की स्थापना की गई है। दलहनी फसलों की जड़ों में राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है, जो मृदा में वायुमंडल से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने में सहायक होते हैं। 2018-19 में दालों के उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी हुई है, जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, मध्य प्रदेश में चारा बनाने का संयंत्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में चारा बनाने का संयंत्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसा इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।